20 ग्राम हर रोज खाएं ये चीज जॉइंट पेन, आँखों की कमजोरी, खून की कमी, शारीरिक ठकान, कमजोरी, अलजाइमर जैसी बिमारी आपको नहीं होगी और साथ में मिलेंगे भरपूर फाइदे नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं, उससे आपके जोडों का दर्ध ठीक हो जाएगा, ये आपके जोडों में, घुटनों में, हाथ, पैर, कमर में कहीं पर भी दर्ध रहता है, वो ठीक होगा इस औशदी के सेवन से, आपकी आँखे कमजोर हो गई ह आँखों की रोशनी कम है, दिखाई नहीं देता, आँखों की प्रबलम इससे दूर होगी, ये आपके अंदर दुबला पन है, कमजोर आप दिखाई देते हैं, शरीर में कमजोरी है, वो सब इससे ठीक हो जाएगी, और आप हश्ट-कुष्ट बन जाएंगे, तागतवर ब पाचन तंतर को मजबूत कर देगी ये ओश्टी, और दोस्तों ये ओश्टी आपके थाइराइड में भी आपकी हेल्प करेगी, ये आपका थाइराइड बढ़ रहा हो, तब भी ये आपकी हेल्प करेगी से कंट्रोल करने में, जी हाँ दोस्तों, आज जिस ओश्टी के बा बहुत ही उपयोगी फल है दोसों ये फल जितनी उचाई पर लगता है उतने ही अधिक इसमें गून भी पाय जाते हैं नारियल का उपयोग फल के रूप में किया जाता है इसका तेल भी इससे माल किया जाता है इसका दूद भी इससे माल किया जाता है और दोसों इससे बहुत सारे व्यंजन भी बनाए जाते हैं साथ ही ये दोस्तों पूजा में भी प्रियोग किया जाता है कच्चे नारियल का भी अगर हम पानी पीते हैं उससे भी हमें बहुत सारे फाइदे मिलते हैं नारियल ये आप खाते हैं या नारियल का पानी पीते हैं तो उससे इम्म्यून सि बुड़ापा नहीं आता अगर नारील का सेवन किया जाए नारील खाने से यदास भी बढ़ जाती है यांि याद किया हुआ सब कुछ रहता है यानि जो चीज आप भूल जाते आप वह आप– अच्छे से याद रहती gent measuring of भूल जाती है, दोस्तो को अगर आप ये खिलाते हैं तो उनका दिमाग तेज होता है पड़ा हुआ उनको सब कुछ याद रहता है इन भरपूर गुनों के अलावा भी सुखे नारियल में काफी औश्दिय गुन पाए जाते हैं जो हमारी सहित को फायदे ही देता है दोसों ये हमारे श्रीर में पोश सुखे नारियल का प्रियोग करते हैं सेवन करते हैं इसका तो आपको क्या-क्या फायदे मिलते हैं और कैसे कैसे आपने इसका सेवन करना है दोस्तों सुखे नारियल के सेवन से आपका श्रीर तावत पर बन जाता है यनि आप दुबले पतले हैं तो आप इसका सेवन करें आपका दुबलापन खतम हो जाएगा, आपके अंदर तावत आ जाएगी, क्योंकि ये तावत का खजाना है दोस्तों, दुबलापन दूर करने के लिए आपने क्या करना है, आधा लिटर दूद लेना है, उसमें आपने 15-20 मखाने डाल लेने है, 5-6 काजू, 5-6 ही बदाम ले आप और 20 ग्राम सूखा नारियल ले, और 3-4 चुहारों को उबाल ले दूद में डाल कर, इन सब को दूद में अच्छी तरह से उबाल ले और उसका सेवन करे, आप चाहें तो इसमें मिश्री भी धाल सकते हैं, इसको मीठा करने के लिए, ऐसा यदि आप लगतार एक सब्ता भी कर लेंगे, तो आपको असर दिखाई देगा, दूदापन आपका खतम हो जाएगा, और आपका श्री तागत पर बन जाएगा, शक्तिशाली बन जाएगा, दोस्तों ये तागत का खजाना है, इसलिए अगर आप दूले बतले हो, तो आप इसका सेवन चुरूर करें, सूखे नारियल में दोस्तों कौपर होता है, जो की दिमाग को तेज कर देता है, यादास को भी मजबूत बना देता है, ये ऐसे एंजाइन पैदा करता है हमारे शिरी में, जो नियूरो टांस्मिटर को बढ़ावा देते हैं, जिससे हमारा दिमाग तेज रहता है, कोई भी याद कीवी चीज हमें हमेशा के लिए याद रहती है, वह हम कभी भी नहीं भूलते, इसलिए दोस्तों यादास को मजबूत करने के लिए आप इसका सेवन करें, दोस्तों इसमें अच्छी मात्रा में आइरन होता है, आइरन का ये बहुत ही अच्छा स्त्रोथ है, इसलिए यदि हम इसका नियमित रूप से सेवन करते हैं, तो हमारे अंदर अगर खून की कमी है, वो भी इससे पूरी हो जाती है, एनीमिया रोग इससे खतम हो जाता है, साथ ही पूरा करने के लिए, अनीमिया रोग से बचने के लिए, और अपने खून को शुद करने के लिए, कमजोरी दूर करने के लिए, आप नाडियल का सेवन जूरूर करें, इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं, सूखे नाडियल में डायٹरिप फैट भरपूर मात्रा में होता है, यह को दुरूस्थ रखने में हमारी मदद करता हैं जिस से हार्ट समंदी रोगों का ख़त्रा कम हो जाता है यदि आपको heart blockage है कॉलेश्टोल आपका बढ़ रहा है तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं क्योंकि ये dost क्उलेश्टोल को कम कर देता है estiver कर देता है जूत होती है वो हमारे दिन ये बहुत ही फाइदा करता है इसलिए इसे खाने से श्रीर की जो रोग प्रतिरोध रख्षमता है क् loro causation इससे क्या होता है हमारे श्रीर में ब्मारियन नहीं लगती अगर लग भी जाती है तो वो जादा देर तक नहीं पिकती ये प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत कर देता है और हमारे लिए ये बहुत ही फायदेमंद है सूखे नारियल में दोसो कॉलेस्टोल, फाइबर, मैगनेशियम, कॉपर और सिलेमियम जैसे पोशकता तुपा जाते हैं इस कॉलेस्टोल को ये लेवल पर रखता है बैलेंस करके रखता है हमारे शिवी में कॉलेस्टोल को जिस से आपको हाट ब्लोकेश नहीं होती और हाट अटक नहीं होता और मैगनेशियम भी हमारे हाट के लिए बहुत ही जरूरी है दोस्तों आप इसका सेवन जरूर करें अपने बारे में भूल जाता है कि वो कौन है, क्या उसका रिष्टा है किसी के साथ, वो सब कुछ भूल जाता है, तो इस बिमारी से बचने के लिए भी सूखे नारियल का प्रियोग करें, अलजाइमा जैसी घातक बिमारी को ये ठीक कर देता है, सूखे नारियल में दोस्तों breast cancer और prostate cancer के cells को बनने से रोपने की शमता भी होती है इसलिए अपने diet में इसे जुरू शामिल करें पाचन तंतर अगर आपका कमजोर है तब भी ये आपकी help करेगा पेट से जुड़े रोगों को ये ठीक कर देता है जैसे gas, cabbage, acidity सब में ये रामबान है पाचन तंतर को इसमें दोस्तो thyroid गंथी को भी ठीक करने की शमता होती है ये आप इसका सेवन करते हैं तो आपका thyroid भी control में आ जाता है ये आपका thyroid बढ़ रहा है तो सूखे नारियल का प्योग जुरूर करें एक हफते तक इसका सेवन करें कम से कम एक बार दिन में जुरूर इसे खाएं और जुरूर है हडियां कहीं पर भी joint pain है कमर में दर्ध है हाथ पैर में दर्ध है तब आप इसका सेवन करें आपका joint pain खतम हो जाएगा ये दि दोस्तों आपकी eyesight week है आँखो की कमजोरी है तब भी आप इसका seven कर सकते हैं इसका seven करने से आपकी आँखों की रोश्नी बढ़ जा तो दोस्तो इन सब रोगों को खतम करने के लिए जैसे कि जॉइंट पेन, आखों की कमजोरी, खून की कमी या दास्त को अगर मजबूत बिनाना चाहते हैं, दूबलापन को खतम करना चाहते हैं, अपने रोग प्रतिरोदक्शम्ता को भढ़ाना चाहते हैं, तो आप सूखे नारियल का फ्योग जुरूर करें, कम से कम 20 ग्राम हर रोज आपने सूखा नारियल खाना हैं, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके अनेक रोग इससे ठीक हो जाएंगे, तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लिज हमारी वीडियो